11 अगस्त को अक्षे कुमार की टॉयलेट एक प्रेंट का था और शारुख खान की इम्तियास अली वाली फिल्म टकरा रही है दोनों फिल्मों की टकर में शारुख को नुफसान उठाना पड़ सकता है क्योंकि उनके फिल्म बड़े बजट की है टॉयलेट एक प्रेम का था बड़ी फिल्म नहीं है सिवाय अक्षा कुमार के कोई परिचित जहराइस में नहीं है ये फिल्म जून में रिलीज होने वाली थी लेकिन रमजान का महीना महत्वपूर्ण क्रिकेट मैच के चलते इसे अगस्त में शिफ्ट कर दिया गया इस टकर में ज्यादा फायदा टॉयलेट को ही होना है ये बज़ट के मामले में शाहरुक के फिल्म से बहुत सस्की है पांच दिन के वीकेंड का इसको फायदा मिलेगा दो फिल्मों की टकर होने के कारण फिल्म को अच्छी पब्लिसिती मिलेगी अक्षे कुमार का सितारा इन दिनों खूप चमक रहा है टॉयलेट के पास खोने को ज्यादा नहीं है दूजरी और शाहरुक को एक सूपर हिट फिल्म की सक्त जरूरत है उनके फिल्म बड़े बचट की है इसे बॉक्स ओफिस पर ज्यादा अच्छा प्रदर्शन करना होगा दो फिल्मों के एक ही दिन प्रदर्शित होने से फियेटर बंट जाएंगे शाहरुक को अक्षे की फिल्म के साथ स्क्रीन शेयर करने होगे लिहाजा किंग खान की फिल्म को टॉयलेट की तुल्ना में ज्यादा नुक्सान उठाना पड़ेगा